आज की हमारी डिश है अंडा कोर्मा हैदराबादी स्टाइल आज हम बनाने जा रहे हैं हैदराबादी स्टाइल अंडा कोर्मा उसके लिए इन चीजों की जरूरत है 2 टेबल स्पून देसी गी हमने लिए है इसके बदले आप ओयल भी यूज़ कर सकते हैं चार उबले हुए अंडे, दहीं, एक कप, फैंटा हुआ, जिंजर गार्लिक पेस्ट, एक टेबल स्पून, दो मीडियम साइज के प्याज, उनको हमने बरीक लंबा काटके, उसको गोल्डन ब्राउन कर लिया हमने, फ्राई करके, पीनट्स, वन फोथ कप, नारियल, हाफ कप, हमने फ्रेश नारियल लिया, आप सुखा नारियल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खसकास, एक टेबल स्पून, उसको हमने दो घंटे पहले पानी में भीगो के रख दिया था, अब इसका पानी निकाल दिया, धनिया पत्ते, दो तीन टेबल स्पून, पुदिने की पतियां, पं हाफ टीस्पून, गरम मसाला हाफ टीस्पून, धनिया पाउडर हाफ टीस्पून, नमक, स्वाधनुसा या एक टीस्पून, और पानी तकरिबन दो कप अंदाजे से, सबसे पहले हम अंडे को फोक के साथ प्रिक कर लेते हैं, सबी तरफ से ऐसे थोड़ा दबाके, ताकि मस ताला उसके अंदर तक चला जाएंगे, और इसी तरह बाकी सारे अंडे भी खर लेंगे, सबसे पहले हम नारियल और मुंफली को ड्राय रोस्ट कर लेंगे, ताकि उनकी जो नमी है वो निखल जाए, कडाई गरम हो चुकी है, अब इसमें सबसे पहले मुंफली डालेंगे, मुंफली का हमने छिलका उतार दिया, इसको ड्राय रोस्ट कर देंगे, चक्रीबन आधे मिनट के लिए, हमारी मुंफली रोस्टेड है, इसलिए हम इसको सिरफ आधे मिनट के लिए कर रहे हैं, तक इसकी जो नमी है, वो भी निकल जाए, अगर आप कच्छी मुंफली ले मुंफली रोस्ट हो चुकी है अब इसको एक प्लेट में पालेंगे अब इसी में नारियल रोस्ट करेंगे हमारा नारियल गीला है फ्रेश है इसलिए पोड़ा सा टाइम लगेगा दो तीन मिनट लग जाएंगे अगर आप ड्राई नारियल ले रहे हो तो इसको कन टाइम लगेगा भूने में नारियल को भी हमने सिम पर दो तीन मिनट के लिए भूना है इनका कलर भी दिखे गोल्डन ब्राउन हो चुका है इनको जैदा ब्राउन नहीं करना यह कड़े हो जाएंगे अब गैस करेंगे बंद और इनको भी एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे अब इन सब चीजों को ग्राइंड करके इनका फाइन पेस्ट बना रहेंगे मुफली नारियल दही जो प्याज हमने बुना था ब्राउन किया था और खसकस प्याज दही नारियल मुफली और खसकास का हमने बरीक पेस्ट फाइन बना लिया यह दिखे बिलकुल बरीक कर लिया इसको तो चलिए अब कोर्मा बनाना शुरू करते हैं कडाई में सबसे पहले घी डालेंगे गैस को हम सिम पहले रखेंगे घी डालेंगे इसमें आप तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं गी पिगल गया है, अब इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे और इसको आदा मिनट तक भूनेंगे, गैस सिम पर ही रखने हैं, आदा मिनट हो गया हैं, लसन अध्रक को भूनते, अब इसमें जो हमने दैनी के साथ पेस्ट बनाई थी, वो डालेंगे, अक्षे से मिक्स करेंगे और इसको भी एक मिनट तक ढूनेंगे और गैस को मिडियम पे खर देंगे इसमें एक टेबल स्पून घी और डाल देंगे हमने तीन टेबल स्पून घी डाला इसमे गैस को सिम पर ही रखेंगे तक ये नीचे नहीं लगे एक मिनट हो गया है, अब इसमें मसाले भी डाल देते हैं, गैस सिम पर ही रखनी है, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, नमप, हरी मिर्च जो हमने काट के रखी थी, लंबी, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, अब इसमें पुदीना और धनिया भी डालेंगे, धनिया, पुदीना, गरम मसाला हम बाद में डालेंगे, अब इसको ढख देंगे, और 5-7 मिनट के लिए पकाएंगे, और बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे, ताकि मसाला नीचे नहीं लगे, मसाले ने तेल छोड़ दिया, इसको तकरीबन हमने 5 मिनट अच्छे से भूना है, यह देखिए तेल तरह सारा छोड़ दिया उसने किनारों पर, अब इसमें गरम मसाला डालेंगे, फिर अच्छे से मिक्स करेंगे, अब इसमें पानी डालेंगे, तकरीबन 1.5 कप पानी डालेंगे, बाद में जरूरत होएगी तो और डालेंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से, गैस को मिडियम पे कर देंगे, उबाला आने पे गैस सिम पे करेंगे, ग्रेवी में उबाल आ गया है, अब इसमें अंडे डालेंगे, और गैस को सिम पे कर देंगे, स्टर करके, इसको 10 मिनट के लिए धक्के रखतेंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे, आठ मिनट हो चुके हैं, तो हमारा अंडा कोर्मा तयार हो गया, यह देखे, ग्रेवी भी हमारी थिक हो गई, इसमें पतली ग्रेवी नहीं अच्छी लगती, थोड़ी थिक की अच्छी लगती है, आप गैस करेंगे बन, और इसको एक बोल में टांसर करेंगे, तो यह रही हमारी आज की डिश, हैदराबादी अंडा कोर्मा, आप इसे जरू ट्राइ किजिए, ओर हमें अपना feedback दीजिए, और हमें बताईए कि आपको हमारी यह डिश कैसी लगी, हमारे वीदियो को शेर किजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए, थेंक्स for watching.